भाईयो आज से यहां पर स्टार्ट होने वाली है एक और दुनिया की बहुत बड़ी लीग यहां पर विमन्स प्रिमेर लीग आज से स्टार्ट होगी उसका यह सेकंड एडिशन होने वाला है और पहला जो मुकाबला है वो खेला जाएगा लास सेजन की चेंपियन टीम बाई इंडियन्स और डेली वोमन्स के बीच में मैच खेला जाएगा तो काफी तगड़ा मुकाबला आपको देखने को मिलेगा सारे प्लेस के स्टैट्स आपको समझाओंगा बस आपको करना कुछ नहीं है वीडियो जो है लाश्ट तक वोच करना है आपको एक एक कोईट लिगर आपने अब तक हमारा टेलीग्राम चनल जो नहीं कहना तो आप बहुत कुछ मिस्स कर जाएगा तो टेलीग्राम से आपका जोनोना बहुत ज़ादा जरूरी है टेलीग्राम चनल का जो लिंक है एक तो आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दूसरा कमेंट स आपको मिलेगा ना टॉप पर पिन किया हुआ उसमें भी आपको टेलीग्राम चनल का लिंक मिल जाएगा तो दोनों जगे से जाकर आप बहुत आसानी के साथ टेलीग्राम चनल को जोईन यापर कर सकते हो अब यहाँ पर आपन देख लेते हैं पिछ रिपोर्ट की बात करे सबसे इंपोर्टन चीज का है दोनों टीम है आपस में खेलिये तीन मुकाबले उसमें से अगर आप देखोगे तो यहाँपर मॉंबई की टीम ने जीते हैं दो और डेली की टीम ने यापट जीता है एक मुकाबला तो मॉंबई की टीम विशे भी इस्ट्रों है यह जीज वो खिला जाएगा M. चिन्ना स्वामी स्टेडियम बेंगलूरू के अंदर और वेन्यू की बात करो तो यहाँ पर जो लास्ट चार वूमस T20 एई के मैच हुए न उसमें से अगर आप देखोगे तीन जितने बेटिंग फर्स करने वाल टीम ने एक में चेज हुआ है यहाँ पर अगर आप ध्यान से देखोगे तो फास्ट बोलस से ज़्यादा विगिर्स गोह न वहाँ इसक्तों मिलें तो यह चीजी आप ध्याँ में रखना ओमस मैच में यहाँ पर इसमें मजद अच्छे खासी है हैं तो यह चीज़ यह आपर मैंने लेखी हुई कि वेटर्स और इस्पिनस के लिए हैल्फुल है अबरेज इसकोर आपको हाई जाता देखने को नहीं मिलेगा 130-150 बनेगा हाँ अगर मुंबई की टीम ने पहले बेटिंग की तो हो सकता है कि थोड़ा बड़ा स्कोर आपको द पूजा वस्तरकर, अमंजोत कोर, यहां से हुमाईडा काजी, यहां से जिंतीमानी कलीता, शाइका इशाग और सबनमी इसमाईल तो यह most likely प्लेंग 11 रहनी चीए मुंबई की टीम की विट इसी बेटिंग ओडर के साथ में बाकि अकर कोई चेंज होगा तो दिक्कत आपको नहीं लेनी वो में आपको बता दूँगा टेलिग्राम चेंडर बे, अब यहां पर इन सभी प्लेयर्स के इसी बेटिंग ओडर के अकोईडिंग, वेन्यू पर क्या स्टेट्स है, हेट्ट्वेड में क्या स्टेट्स है और क्या इनका रिसेंट फॉर्म है, वो भी अपने आपर देख लेते हैं, तो देखो ओपन कोन करेंगी हैली मेथ्यू और मोस्ट लैकली यास्ति का बाठिया, हैली मेथ्यू की बात करूँ तो देखो, लास्ट सिजन आप देखो, हेट्ट्वेड में उन्हें दिल्ली के खिलाब ना, तीन मेश में पचास रन किया और सात वि मेन्यू पर ये खेली नहीं है, और रिसेंट फॉर्म अगर आप इनका देखोगे, 46 एक विकेट, 49 एक विकेट, 14 जीरो विकेट, 17 दो विकेट, बहुत कमाल का फॉर्म में इनका, CBC की एक बहुत तगडी चोईज रहेंगी हैली मेथ्यू ध्यान रखना बाद, यास्ति का भाटिया है, विकेट कीपिंग सेक्शन से एक अच्छा पिक रहेंगी, देखो, T20 करियर में 34 मेच में 505 रण है, हेट्ट्वर्ण में दिल्ली के खिलाब 3 मेच में 46 है, रिसेंट फॉर्म 11 और 12 है, क्योंकि इनके अलावा जो बाकिये ओप्शन है, विकेट कीपिंग गई थी और विकेट लेस गई थी, और ने सिवर्ण का रिसेंट फॉर्म भी बहुत तगड़ा है, 32 एक विकेट, 36 दो विकेट, 77 एक विकेट, 16 एक विकेट, बिल्कुल आपकी टीम में होनी चाहिए, हर्मेंट्री तकोर हेट्ट्वर्ण में 3 मेच में 71 है, वेन्यू पर 5 म प्लेयर है, न्यूजलेंड की प्लेयर है, हेट्वर्ण में 3 मेच में 22 दो विकेट है, दिल्ली के गिलाब, और रिसेंट फॉर्म आप इनका देखो एक बार, बहुत अगड़ा फॉर्म है, 33 नोटाउट दो विकेट, 48 दो विकेट और 35 जीरो विकेट है, फिर आएंगे यह नहां से जो इनके पहले 6 प्लेयर है, न मुंबई के, इनमें से कौन से प्लेयर important है, हैली मैथ्यो important है, यास्ती का भाटी है क्योंकि विकेट कीपिंग सेक्शन में ज्यादा कुछ खास player है नहीं, तो important है, नेच सिवर ब्रेंट को आप बिल्कुल मिस नहीं करना चाहोगे, और इनके अलावा अमिलिया कर भी आपके लिए इंपोर्टेंट है। पूजा वस्तरकर को आप बोलिंग फर्स्ट में ट्राइक कर सकते हो। बागी अभी के लिए में ये चार प्लेयर जो है ना पहले छे में से यहाँ पर पिक करने वाला हूँ। अब यहाँ पर जो उनके नेक्स प्लेयर है उनके उनकी बात करेंगे। प्लेयर न की तरब से नंबर 11 पर आएंगी सबनमी समाइल जो कि बहुत अच्छे बॉलर है हेट्टर में 2 मेच में 3 विकेट है, वेन्यू पर 2 मेच में 1 रंड 1 विकेट है, रिसेंट फॉर्म दो विकेट, 0 विकेट, 1 विकेट, 2 विकेट और 1 विकेट है। तो यहां से जो must pick choice हैं आपके लिए बोलर्स में से, देखो चार प्लेयर अपने पीछे इनकी तरब से रखे, और यहां से important है शाहिका इशाख, बहुत अच्छे spinner बिल्कुल आपकी टीम में होनीश है, और सबनमी स्माइल भी बिल्कुल आपकी टीम में होनीश है, तो टोटल 6 प्लेयर जो हैं आपर मैं अभी के लिए मुंबई की टीम से आपर pick करने वाला हूँ, अब देख लेते हैं के bench के players के stats और starting that overs, तो देखो यह इनके bench के players के stats है वो भी मैं आपको बदाज़ता हूँ था कि अगर कोई भी खेले तो आपको दिक्कत ना हो, Chloe Trine, South Africa की player है, इन्होंने देखो head to head नहीं खेला हैं क्योंकि पहली बार केल रही है, और T20 career में 169 मेच में 2,000 run, 55 wicket है, venue पर 2 मेच में 23 run है, recent form 49 0 wicket, 12 0 wicket, 4 0 wicket, 26 1 wicket है, तो important रह सकती है, easy wong ये भी बहुत अच्छा खेली थी last season, head trade में 3 मेच में 23, 6 wicket है, और recent form 0 wicket, 1 wicket, 35, 1 wicket और 28, 2 wicket है, प्रियंका बाला, इन्होंने जो है ना T20 format में domestic level पर, बल्लब international level पर नहीं, domestic level पर, 33 मेच में 513 run किये, recent form OD का है, 11, 5, 6, 3, 4, 10 है, फिर आइंगे हैं से सजीवन, सजना, इन्होंने जो जो हैं, अपने domestic level पर, 20 मेच में 201 run किये, 26 wicket है, recent form 7, 0 wicket, 0 wicket है, और break bowling ये करवाती है, अमन्दीप कोर है, इन्होंने भी आपर T20 format में, domestic जो cricket होता है इंडिया में, उसके अंदर, 19 मेच में 25 run किये, 16 wicket है, recent form OD का है, 0, 3 wicket, 0 wicket, 0 wicket है, यह यहां से फतीमा जफर है, इन्होंने भी T20 format में 41 में 49 wicket है, recent form 5 run 0 wicket, 12 run 1 wicket, 18 0 wicket और 16 2 wicket है, यहां से किरिती ना है, जिनके नाम अगर आप देखोगे, तो T20 format में domestic level पर 80 मेच में 2087 run 58 wicket है, मतलब old rounder का का काम करती है, domestic level पर, recent form 0-3 wicket, 5-0 wicket, 49-0 wicket और 18-3 wicket है, तो सारे players के stats में आपको बता दिये bench के भी, ताकि कोई भी खेले तो आपको दिक्कत यहां पर ना हो, अब इनकी तरब से अगर आप देखोगे न, तो most likely power play में आपको bowling करवाती नेजर आएंगी, सबनमी इस्माइल, नेज सिवर ब्रेंट और साइका इशाक, और death के अंदर आपको bowling करवाती नेजर आएंगी, सबनमी इस्माइल, उजा वस्तरकार और नेज सिवर ब्रेंट, तो ये तो बात हो चुकि है, मुंबई की टीम की, अब बात करेंगा अपन डेली की टीम की, कि उनकी टीम का क्या playing 11 most likely रह सकता है, और क्या इनका betting order रह सकता है, तो डेली की टीम है, इनकी तरब से open करनी चाहिए, सफाली वर्मा और मेग लेनिंग, फिर आइनी कैप सी, फिर जमेमा रोडरेक्स, मरिजानी कैप, एना बेल सदरलेंड, तानिया भाटिया, मिनू मानी, यहां से शिका पांडे, रादा यादा हो, तिच्छा शद्धू, तो ये most likely इनकी playing level रह स मेग लेनिंग, मुंबरी की खिलाब, तीन मेच में चाहिए, उतना खास रिकोर्ड नहीं है, रिसेंट फॉर्म जीरो छे, चोंसर नोट आउट एक और चप्विस है, फॉर्म ठिक टाक है, हाड एटर प्लेयरें ट्राइक कर सकते हो, मेग लेनिंग है, हेट्वेड में 3 मेच में 110 है, अच्छा रिकोर्ड है, रिसेंट फॉर्म जीरो उनीच सर्सट रोल सकताईस है, और मेग लेनिंग ना एक बहुत अच्छी प्लेयर है, टेक्निकली साउंड बेटा रहे है, ये बेटिंग के साथ आपको बोलिंग भी देंगी, हेट्वेड में मुंबरी की खिलाब तीन में 44-1 विकेड है, रिसेंट फॉर्म 43-1 विकेड जीरो जीरो पच्छी सो साथ जीरो विकेड है, जमेमा रोटरिक्स जम नीचे खेलती है ना तब ये उतनी इंपोर्टेंट मेरे साब से नहीं रहती है, हेट्वेड में रिकोर्ड भी कुछ खास है नहीं, तीन में 34-17 का अवरेज है, रिसेंट फॉर्म 30, 29, 6, 13 और 2 हैं, यहां से हैंगी मरिजदानी केप एक बहुत बढ़ियां साथ अपरिकन है और बहुत अच्छी ओल डाउंड रही है, वेन्यू पर तीन में 69 चार विकेड है, आप देखो बहुत अच्छा रिकोर्ड है, वेन्यू पर भी रिकोर्ड अच्छा है, हेट वे रिकोर्ड इनका अच्छा है, रिसेंट फॉर्म 2-0 विकेड, 1-1 विकेड, 20-1 विकेड, 75-1 विकेड है, एनाबेल साथ लेंड ऑस्टलेय की उबर्ती वी ओल्र अम्ड प्लेयर हैं, यहां से कैप सी है, इनके अलावा मरिजानी कैप है, और यहां से एनाबेल साथ लेंड है, तो पहले से मैंसे यह पांच प्लेयर मेरे इसाब से आपके लिए must-pick choice होने चीए, बिल्कुल आपकी टीम में होने चीए, अब जो यहां पर नेक्स प्लेयर है, प्लेंग लेंग उनकी बात करेंगे, तो नंबर साथ पर आएंगे तानिय अगर इनकी टीम पहले बोलिंग करती है, आप मिनु मानी को ट्राई करने का सोच सकते हो, सिका पानदे है है लादा यादा है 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 नोटने में चेरो विकेट जीरो विकेट यह बोलर है इंडिया की फास बोलर है, यह तो सबसे पहले आती है अरुनाद तरी रेड़ी जिनके नाम हेट्टेट में 2 मेच में 1 विगट है रिसेंट फॉर्म 25 एक विगट, 1 विगट, 0 विगट, 0 विगट, 0 विगट, 0 विगट जेस जोनासन ये भी भाई औस्टेलिया की बहुत अच्छी बोलर है हेट्टरड में तीन मेच में चार रन तीन विगड है मुंबई के खिलाब रिसेंट फॉर्म नो चार विगड नो एक विगड नो दो विगड और पांच एक विगड है अस्विनी कुमारी है ओवरोल इनके नाम अगर आप देखोगे तो डॉमेस्टिक लेवर पर 21 मेंच में 711 चावदा विगड है रिसेंट फॉर्म नो बेटिंग नो बेटिंग जीरो विगड और पांच रन है लॉरा हैरिस है ये भी ऑस्ट्रलिया की प्लेयर है हाट डिटर प्लेयर 134 टी-20 में 1390 में रन तीन विगड है रिसेंट फॉर्म 12 चोविशोग जीरो है पूनम यादाव लेग ब्रेक बोलर है इंडिया की हैट्रड में एक में जीरो विगड है वेन्यू पर रिकोर्ड बहुत अच्छा है चार में चारव विगड है रिसेंट फॉर्म जीरो विगड जीरो विगड जीरो गरो बेटिंग है इनके अलावा यहां से श्रेया दित्ती हैं यह भी आपर डॉमेस्टिक प्लेयर है 47 में एक जार भेटर तीन विकेट है रिसेंट फॉर्म जीरो तीन साथ उनसर नो है अपन्ना मॉंडल 43 मैंच के लिए टीट्वेंटी फॉर्मेट में उसमें 143 रने रिसेंट फॉर्म नो बेटिंग 24 चमाल मरिजानी केप, सदर्लेंड और उनके साथ में रादा यादा हो तो एनालिसिस वाला पार्ट हो चुका है complete अब चलेंगे आप पर डेमो टीम की दरब लेकिन उससे पहले टेलीग्राम चनल से जुड़ जाना किसमें लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और कमेंट दे cuánt फूगे तो विगट केपिंग सेक्शन से में रखा है यास्तिकाबाठिया बेटिंग सेक्षन से मेधलैं इव सेफाली वर्मा रखते है और अलड्रावटर सेक्षन से मेंने हैली मेथ्यू, ने सीवरब्रन्ट‌ मरिजानी केप, अमिलया कर, केपश्यों सधर्लेंड र